हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से NFTs जनरेट कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम लोग इस वीडियो के थ्रू हम स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट करना सीखेंगे। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि इस वीडियो में जो हम कोड यूज़ कर रहे हैं NFTs जनरेट करने के लिए वो अपडेटेड कोड है। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है जिस पे मैंने आपको बताया कि किस तरह से NFT जनरेट कर सकते हैं। आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन उस कोड के ज़रिए आप लोग स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं क्रिएट कर सकते, उसमें वो ओल्ड वर्जन है। तो ये अपडेटेड वर्जन है, सेम कोड है, सेम यूज़ है, उसी तरह से यूज़ करना है इसे, बस इसमें कुछ चेंजेस हैं, कुछ नए कोड के ज़रिए हम NFTs इसमें जनरेट करेंगे। सो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले आपको सिंपली ये कोड डाउनलोड करना होगा। ये सेम कोड है बट अपडेटेड वर्जन है। सो, जो आपने पहला वाला कोड डाउनलोड किया उसे डिलीट कर दिएगा ताकि दोनों मिक्स ना हो जाए। सो, इसे सिंपली आपने गेट कोड पर जाके डाउनलोड जिप फाइल कर लेनी है। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपने इसे एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपने इस पे जाना है और लेयर्स में जाके आपकी जो लेयर्स हैं NFTs की जो आपने बनाई हैं उन्हें सिंपली आपने पेस्ट कर देना है। ओके, सो यहाँ पे एरर आ रहा है। सो मैं सिंपली यहाँ पे जाके अपनी ये लेयर्स कॉपी करूँगा जो मैंने ऑलरेडी बनाई हुई हैं और इन्हें सिंपली जाके अपने कोड की लेयर्स में जाके इसे पेस्ट कर दूँगा। देन इन्हें पेस्ट करने के बाद सिंपली आपने विजुअल स्टूडियो ओपन कर लेना है। विजुअल स्टूडियो और Node js आपने डाउनलोड कर लेना है, वो मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको उनकी लिंक दी हुई है, आपने उन्हें डाउनलोड कर लेना है। देन डाउनलोड करने के बाद आप सिंपली विजुअल स्टूडियो को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने, यहाँ पे मेरा फोल्डर ऑलरेडी ओपन है बट मैं सिंपली यहाँ पे जाऊँगा ओपन फोल्डर और हैशलिप आर्ट इंजन सेलेक्ट करूँगा और ये यहाँ पे ओपन होगा। ओपन होने के बाद सिंपली आपने लेयर्स में आना है, पहले अपनी लेयर्स चेक कर लेनी, ठीक है। देन आपने सोर्स में जाना है, कॉन्फिग डॉट जे एस में जाकर आपने सिंपली यहाँ पे अपनी इन लेयर्स को एडिट कर लेना। तो मैं यहाँ पे सिंपली इनको एडिट कर देता हूँ।
सो, मैंने इन्हें ऐड कर दिया और जो एक्स्ट्रा लेयर है इसे मैं सिंपली डिलीट कर देता हूँ। अगर आपकी ज़्यादा लेयर्स हैं तो सिंपली आपने इसे कॉपी करके इंटर करके उसे पेस्ट कर देना है और ग्लासेस की जगह जो आपका नेम होगा वो ऐड कर देना है। और सिंपली मैं ऊपर जाऊंगा, यहाँ पे जाके मैं नेम प्रीफिक्स में अपनी NFT का नेम लिखूंगा, तो द स्टूडेंट स्क्विरल। मैं सिंपली यहाँ पे अपनी NFT का नेम लिख देता हूँ और देन मैं नीचे जाऊँगा, नीचे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, सो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगा। सो, मैंने अब डिस्क्रिप्शन ऐड कर दी। अब इसमें थोड़ी सी चेंजेस हैं, ठीक है, जैसे कि मैंने डिस्क्रिप्शन ऐड कर दी, इसके नीचे बेस URI है, उसका यूज़ अभी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। यही मेन चीज़ है जिसका हमें जो हमें चाहिए था, जो हमें पुराने वाले कोड में नहीं मिले मिलता, तो इसलिए हमने ये न्यू कोड यूज़ किया है। और यहाँ पे मैंने सिंपली अपनी डिस्क्रिप्शन ऐड कर दिया है और देन यहाँ पे मैं सिंबल ऐड कर दूंगा। सिंबल क्या होता है, लाइक कोई भी यूनिक कोड होता है, जैसे कि मेरा आ, मैं अपना सिंबल बना रहा हूँ TSS, जैसे कि मेरी NFT का नाम है the student squirrel, so first letter T, then student का S, then squirrel का S, सो TSS। ऐसे ही मैं इसका भी सिंबल बना देता हूँ TSS। और यहाँ पे आप एक्सटर्नल लिंक किसी भी चीज़ जो देनी चाहें वो दे दें, ठीक है, मैं भी नहीं दे रहा। देन सिंपली यहाँ पे मैंने 100 NFTs जनरेट करनी है, तो सिंपली मैं यहाँ पर जाके नीचे डाउन डाउन, सो यहीं पे मैं सिंपल 5 की जगह 100 कर दूंगा, 100 NFTs जनरेट करूंगा और देन मैं इसे सेव करूंगा। सेव करने के बाद न्यू टर्मिनल, और मैं सबसे पहले कोड इंस्टॉल करूंगा, इसे एक्सट्रैक्ट करूंगा फाइल्स को npm i, सिंपली ये टाइप करके इंटर करूंगा और मेरे जो भी पैकेजेस हैं वो एक्सट्रैक्ट हो रहे हैं, ठीक है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद सिंपली आप Github Code में जाएं, इस इसे इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आप आ, कुछ जो हैं वो कोड रन कर लें ताकि आपका कोई इशू ना हो, ठीक है। मैं सिंपली यहाँ पे जाके आप npm run build के साथ भी जनरेट कर सकते हैं और node index dot J S के साथ भी। मैं सिंपली इसे कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे जाके मैं जब ये मेरा पैकेज एक्सट्रैक्ट हो जाएगा तो मैं उसे सिंपली पेस्ट करूँगा और मेरी NFTs जनरेट हो जाएंगी। इस वीडियो में हमें मेन यूज़ जो है वो है हमारा IPFS का, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा कि IPFS क्या है। इसमें बस हमने सिंपली अपनी NFTs जनरेट की हैं, ठीक है। इसी तरह से आपने NFTs जनरेट कर लेनी है।
सो, अभी कोड इंस्टॉल हो गया। अभी सिंपली यहाँ पे मैं नोड इंडेक्स डॉट जे एस लिखूँगा और इसे इंटर कर दूँगा। ये मेरी एन एफ टीज इंस्टॉल होना शुरू हो गई हैं। सो, आपके एरर किस वजह से आते हैं? ज़्यादातर दो कॉमन एरर आते हैं। एक आता है फोर ज़ीरो फाइव एट एरर, वो इसलिए होता है कि वो एरर का मतलब है कि आपने किसी लेयर में कुछ ऐसा यूज़ किया, कॉमा स्लैश डॉट यूज़ किया, जिसकी वजह से वो एरर आता है। अगर आप देखें तो वो ग्रीन लाइन में लिखा होता है एरर फोर ज़ीरो फाइव एट और नीचे एरर लिखा होता है, तो उसमें आप जाके देखें कि आपकी किस लेयर में आपने गलती की है। तो एक कॉमन एरर ये होता है। और एक और एरर होता है जिसमें ये होता है कि हमने कोड रन करने में कुछ गलती कर दी होती है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं इंडेक्स की जगह इंडेक्स I N D E सिर्फ करता तो मेरा कोड तो मेरी एन एफ टी जनरेट नहीं होती। तो ये भी ध्यान से टाइप करना है आपने नोड इंडेक्स डॉट जे एस। अगर आप एक्स भी नहीं टाइप करते या आई की जगह एल कर देते हैं तो आपकी एन एफ टीज जनरेट नहीं होंगी। तो सिंपली ध्यान से सब कुछ फॉलो करना है और यहाँ पे भी आपने ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे जो बैकग्राउंड, बॉडी, ये सारी आपने लाइन वाइज एजिटिव जहाँ जैसे ये है ना लेयर्स में एजिटिव यही करनी है और आपकी लेयर्स में भी कुछ ऐसा नहीं यूज़ होना चाहिए। मैंने सिंपली ए बी सी यूज़ की हुई है, नेम भी नहीं दिया हुआ। तो सिंपली अब मेरी एन एफ टीज जनरेट हो चुकी हैं, तो मैं अभी जाके आपको दिखाता हूँ। सिंपली बिल्ड इमेजेस, तो हमारी एन एफ टीज़ अब जनरेट हो चुकी हैं। मैंने टोटल हंड्रेड एन एफ टीज़ जनरेट किया है। अब हम इन्हें अपलोड करेंगे आई पी एफ एस सर्वर में।